नमस्कार, Trend Freak में आपका स्वागत है।
हेलो व्यूअर्स, आज हम आपको एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बताने वाले हैं जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। हम आपको Charlie Chaplin के बारे में बताने वाले हैं कि आखिर उनकी मौत के बाद उनकी लाश का क्या हुआ था। स्विट्जरलैंड के एक गांव कर्सियर सर वेवे में लोग रोज की तरह चैन से सो रहे थे। उन्हें इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि गांव के कब्रिस्तान में कुछ ऐसा चल रहा था जो पूरी दुनिया की अखबारों की हेडलाइन बनने वाला था। दो लोग गांव के कब्रिस्तान में घुसते हैं। इस कब्रिस्तान में कुल 400 कब्रें हैं। वो एक खास कब्र को ढूंढते हुए बढ़ते हैं। आखिर वो एक कब्र के सामने रुकते हैं। बाकी कब्रों से ज्यादा बड़ी और सजी हुई कब्र जिस पर लिखा था, अगले दिन चार्ली की कब्र खाली थी, क्योंकि उस पर कब्र पर लिखा था Charlie Chaplin. तो साफ साफ आप समझ सकते हैं कि आखिर उन्हें किसकी तलाश थी। Charlie Chaplin की पूरी जिंदगी लाइमलाइट में बीती। ये लाइमलाइट चैपलिन की जिंदगी में कुछ इस तरह चिपक गया कि मर के भी उन्हें सुकून नहीं मिला। Charlie Chaplin अपनी मौत के 2 महीने बाद कब्र से गायब हो गए। हंगामा मचना था सो मचा। किसी ने कहा कि फैंस बॉडी को ले गए, किसी ने कहा कि नाजियों ने उनकी बॉडी चुरा ली। कुछ लोगों ने नाजियों वाली बात ज़्यादा सही लगी। अपनी फिल्म the great dictator से चार्ली ने नाजियों की नाराजगी मोल ले ली थी। सब अपने अपने तुक्के लगा रहे थे, लेकिन बात तब साफ हुई जब चार्ली की पत्नी ऊना को एक फोन आया, $6 लाख दो और अपने पति की बॉडी ले जाओ। $6 लाख माने आज की तकरीबन 4 करोड़ रुपए। ऊना ने इन लोगों को पैसे देने से मना कर दिया। बहुत गर्व से उन्होंने जवाब दिया, मेरे पति इस वक्त स्वर्ग में है और मेरे दिल में है, मैं बॉडी के लिए पैसे नहीं दूंगी। इतना ही नहीं, उना का मानना था कि अगर चार्ली जिंदा होते तो उन्हें भी ये फिरौती वाली बात बकवास ही लगती। खैर, पुलिस ने दिन रात एक करके अपराधियों को ढूंढ ही लिया। कब्र चुराने वाले दो लोगों के एक का नाम रोमन वरदास और दूसरे का नाम गैंचो गेनवे था। दोनों मोटर मैकेनिक थे, रेफ्यूजी भी थे। पैसे के लिए उन्होंने ये काम किया था। पुलिस ने पड़ताल की तो पता चला कि इन्होंने चार्ली की बॉडी को कार्सियर्स के 1 मील दूर मक्के के खेत में दफना दिया है। बाद में परिवार ने चैपलिन की बॉडी को जो है क्रिकेट की कब्र में दफनाया ताकि फिर कोई इस तरह का काम ना करे। वारदास घटना का मास्टरमाइंड था, इसलिए उन्हें 4.5 साल की बशमकत कैद हुई और गैनवे का ज्यादा रोल नहीं था तो उसे 18 महीने की सजा हुई थी। तो आपको कैसी लगी ये कहानी, हमें जरूर बताएं।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे आपको हमारे आने वाले और वीडियोस की भी अपडेट मिलती रहेगी। धन्यवाद।